सो गाइस आज हम बात करेंगे पोप के Djsetup के बारे में और ये Djsetup आपका ओनली पोप का ही रहेगा और कितने में बनेगा ये Djsetup आप सभी को बताने वाला हूँ। एम्पलीफायर कौन सा लगाऊँगा, बेस कौन सा होगा और मॉडल नंबर क्या है, मैं टोटल इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आप सबसे पहले ही बता देता हूँ ये Djsetup कितना रेंज में आपका आ जाएगा। तो ये करीब आपको तीन लाख तीस से लेकर तीन लाख चालीस हज़ार के बीच में आपको ये फुल्ली Djsetup आपको बन जाएगा। तगड़ा Djsetup है और इसमें आपको कौन सा मॉडल नंबर यूज किया हूँ वो भी आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो का आप लोग अंत जरूर देखेगा। और अभी तक हमारे telegram group को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लीजिए, उसमें आपको इस तरह इन्फॉर्मेशन आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा। लिंक लिंक डिस्क्रिप्शन में तो जाइए वहाँ पर क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। और इस चैनल में आप लोग पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करूंगा पोप के बेस के बारे में। और बेस को आप लोग अच्छी तरह से जानते होंगे, ये बेस आपको न्यू लुक और न्यू डिजाइन के साथ अच्छी मॉडल के साथ देखने को मिल जाता है। और इस बेस की मॉडल नंबर की बात किया जाए तो इसमें आपको Ld-218b है इस बेस के मॉडल नंबर। और ये बेस आपका डुअल बेस में आता है और ये बेस आपका आठ इंच में आता है। मैं आप सभी को पहले ही बात कर लेता हूँ, मतलब बता देता हूँ। और इसका पावर रेटिंग की बात किया जाए तो इसमें आपको 24 वेटेज का आरएमएस पर प्रोवाइड करता है, मतलब दो स्पीकर लगे होते हैं, दोनों स्पीकर आपका बारह सौ बारह सौ वेटेज का होता है। और इसका परफॉर्मेंस पर आपके बात किया जाए तो आपका अड़तालीस वेटेज पीक पर आपका नौ नौ हज़ार छः सौ वेटेज प्रोवाइड करता है। और इस बेस के अंदर जो स्पीकर लगे होते हैं उसके वॉइस कॉल की बात किया जाए तो आपको चार इंची के वॉइस कॉल के साथ आता है दोनों स्पीकर की। और ये बेस आपका फोर में काम करता है। और इसका स्पीकर चेजिस टाइप की बात किया तो कास्ट एल्यूमिनियम का होता है। और इसका बेस की वेट की बात किया जाए तो करीब आपको 101 केजी लगभग वेट हो जाएगा। तो चलिए बेस का भी इतना स्पेस आपको देखने को मिल गया, मैं ज़्यादा स्पेस नहीं बताऊंगा, सिंपल डायरेक्ट पॉइंट पर बात कर ही कर लेता हूँ। तो इस बेस के प्राइस कितना पड़ेगा आप सभी को पहले ही बात कर लेता हूँ। तो ये बेस आपका करीब आपका पचपन से लेकर आपका पड़ जाएगा साठ हज़ार के बीच में, मतलब ये आपका एक पेयर आपका ओनली एक लाख के करीब आपको मिल जाएगा। इसमें आपको आराम से मिल जाएगा। पहले बहुत ज़्यादा रेट था करीब इसमें आप लोग मतलब एक एक बेस की बात किया तो आपको सत्तर हज़ार के प्राइस था, लेकिन अभी घट चुका है तो ये आपको इतना मिल जाएगा। मतलब नया नया बहुत ज़्यादा प्राइस था, लेकिन अभी इतना में आपको मिल जाएगा, मतलब एक पेयर आपका एक लाख के करीब आपको आराम से मिल जाएगा। चलिए अब बात करूंगा इस बेस को चलाने के लिए एम्पलीफायर कौन सा लिया हूँ, तो चलिए बात कर लेता हूँ। तो देखिए इस बेस को चल दो बेस को चलाने के लिए इसमें आपको ml-2.5 को लिया हूँ, जो कि इस एम्पलीफायर को थोड़ा बहुत आप लोग जानते होंगे, पोप का ही एम्पलीफायर है। इसका बात करूंगा ये मतलब ये आउटपुट के बारे में, तो इसमें आपको देखें एट में आपको पंद्रह सौ वेटेज, फोर में आपका पच्चीस वेटेज लोड देखने को मिल जाएगा। इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात किया तो बीस से लेकर बीस हज़ार तक दिया, तो बहुत अच्छा फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स भी प्रोवाइड किया है। और डैम फैक्टर की बात किया तो गजब का डैम फैक्टर दिया है, जो जो कि आपका दो हज़ार आपका डैम फैक्टर देखने को मिल जाएगा, जो कि एट ओम पर अच्छी तरह से काम करेगा। और इस एम्पलीफायर की भी प्राइस की बात किया जाए तो इसमें आपको पचास से लेकर पचपन हज़ार के बीच में आराम से मिल जाएगा। तो चले इन दो बेस और इस एम्पलीफायर को मैचिंग करके देख लेते हैं कि अच्छी तरह से मैचिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, किस साउंड के लिए प्रोवाइड करे वो भी चलिए थोड़ा बहुत बात कर लेता हूँ।
देखिए बेस आपका फोरम में काम करेगा, ये आपका चौबीस वाटेज का बेस है जो कि ये आपका परचन में लगा दीजिए तो किस प्रकार मतलब रिस्पांस मिलेगा। तो देखिए आपका amplifier आपका फोर में आपका पच्चीस वाटेज परचन लोड देता है। तो सिंपल है इसमें आर आराम से एक एक करके यूज कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत अच्छा खासा साउंड क्वालिटी प्रोवाइड करेगा, ज़्यादा वाइब्रेशन आपको सुनने को मिल जाएगा इस बेस में, दोनों बेस में लगा दीजिए तो तगड़ा आपको मतलब डी बन जाएगा। तो आप इसे इस प्रकार यूज कर सकते हैं जो कि इस amplifier को लेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बात करूँ जो कि टॉप। तो देखिए मैं टॉप यूज किया हूँ जो कि सिंगल ही वाला आपका टॉप यूज किया हूँ। इसमें आपको मतलब आप दूसरा भी टॉप यूज कर सकते हैं इसके जगह, इसलिए मैं आप सिंगल मतलब टॉप है, ये आपका एक ही स्पीकर वाला टॉप है। तो कितने वाटेज का है चलो वही बात कर लेता हूँ, मॉडल नंबर भी बता देता हूँ। तो देखिए टॉप का मॉडल नंबर आपका एम एम एल पंद्रह सी है इस टॉप का मॉडल नंबर। और इसका पावर रेटिंग की बात किया जाए तो इसमें आपको चार सी मतलब चार सौ अस्सी वाट करीब पाँच सौ वाटेज की मान के चलिएगा तो पाँच सौ वाटेज का मतलब टॉप है। और इसका फोरम पर आपका नौ सौ साठ वाट दिया है और दिया है। और इस स्पीकर की वॉइस के लिए बात करूंगा, तीन इंच का वॉइस के साथ आता है और ये टॉप आपका एटम में काम करता है। और टॉप की वेट की बात किया जाए तो ट्वेंटी सिक्स के जी लगभग वेट हो जाएगा। तो चलिए टॉप का भी इतना स्पेस देखने को मिल गया। अब चलते टॉप का प्राइस भी जान लेते हैं, प्राइस कितना पड़ जाएगा। तो इस टॉप का प्राइस करीब आपको पंद्रह से लेकर सोलह हज़ार के बीच में आपको पड़ जाएगा। पहले बहुत ज़्यादा था, करीब इसमें आपको बीस हज़ार एक एक टॉप आपको मिलता था, लेकिन आपको थोड़ा बहुत मिल जाएगा। मतलब नया नया में बहुत ज़्यादा मतलब प्राइस रखा था ये कंपनी वालों ने, तो अभी इतना में आपको मिल जाएगा। तो करीब आपको एक टॉप आपको मिल जाएगा पंद्रह सोलह हज़ार के में, सोलह हज़ार के बीच में पकड़ के चलते हैं तो चार टॉप का करीब पकड़ के चलेंगे तो इसमें आपको पड़ ही जाएगा लगभग। तो ये आपका चार टॉप का इतना पड़ पड़ जाएगा। और इन चार टॉप को चलाने के लिए amplifier कौन सा यूज किया हूँ चलिए वो भी आप सभी को बता देता हूँ। तो देखिए आपको amplifier अच्छी तरह से देखने को मिल जाता है। तो ये आपका M A C two zero two है, ये amplifier भी आप लोग थोड़ा बहुत जानते होंगे। और इसका आउटपुट की बात किया जाए तो इसमें आपको एट में आपका छः सौ वाटेज और फोर में आपका नौ सौ पचास वाटेज लोड देता है। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात करें तो आपको बीस से लेकर बीस एच एस दिया है। और ये ये amplifier आपका क्लास एच में आता है। और इस डैम फैक्टर की बात किया जाए amplifier की तो आपको चौदह सौ डैम फैक्टर दिया है, तो बहुत अच्छा सा डैम फैक्टर दिया है, मतलब पोप के amplifier जबरदस्त डैम फैक्टर प्रोवाइड किया है। तो चले इस amplifier की मैं आपको प्राइस भी बता देता हूँ। तो प्राइस ये करीब आपको मतलब चालीस से लेकर पैंतालीस हज़ार के बीच में आपको पड़ जाएगा। तो चलिए अब बात करूंगा इन मतलब चार टॉप को मैचिंग करके देखेंगे क्या ये amplifier आराम से चला सकता है नहीं चला सकता है और कौन से उन पर चलेगा। चलिए तो देखिए एक एक टॉप आपका एट ओम में आ जाता है। अगर इसमें आपका दो मतलब दो दो करके आप चलाना चाहते हो पर मतलब पर चैनल, तो इसमें आपको फोर ओम में आ जाएगा करीब आपको हज़ार वाटेज मान लीजिए या चार सौ अस्सी वाटेज का यह स्पीकर है। तो देखिए ये पर आपका नौ सौ पचास वाटेज फोर ओम में देता है। तो इसमें सिंपली आप दो दो मतलब टॉप बिल्कुल चला सकते हैं, इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, आराम से चला सकते हैं, मतलब पर जो मतलब पर चैनल आराम से चला सकते हैं। तो इस पर और एक बात, आज मैंने लाइव आया था और आप सबसे बात करने की कोशिश किया, लेकिन नेटवर्क की प्रॉब्लम से वजह से आप सभी से बात नहीं हुआ, मतलब कमेंट भी आप सभी के शो नहीं हो रहा था और मतलब आवाज़ भी मतलब आप सभी शायद पहुंच भी नहीं रहा था, इसलिए मैं मतलब लाइव को कट कर दिया, इसलिए सॉरी करना चाहता हूं। और अगर आप लोग चाहते हैं मैं लाइव आऊँ तो आप लोग नीचे को उनको जरूरत आएगा। और चलिए मैंने शायद डी एस का पूरा मतलब सेटअप सेटअप बता दिया हूँ। और।